प्रिय छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आइए आज से हम कक्षा 9वीं के गणित विषय के अंतर्गत ब्रिज कोर्स के अंतर्गत पठन पाठन सामग्री का अध्ययन करेंगे। हम बहुत ही रोचक, सरल एवं गतिविधि के माध्यम से बेसिक मैथ समझेंगे एवं विभिन्न संक्रियाओं को आसानी से हल करके कार्यपत्रक को सरल करेंगे। बेसिक मैथ समझने से कक्षा 9वीं 10वीं गणित विषय के प्रश्नों को सरल करने में बहुत ही आसानी होगी। तो आइए शुरू करते हैं। ब्रिज कोर्स जो कि प्रतिवर्ष कक्षा 9वीं में नवप्रवेशी छात्र छात्राओं के लिए अध्ययन कराया जाता है, उसका अध्ययन करेंगे। ब्रिज कोर्स का अर्थ है सेतु का निर्माण करना। इस कोर्स के अंतर्गत हम सीखेंगे कुछ महत्वपूर्ण बातों को। आपने कक्षा तीसरी से आठवीं तक के जो कुछ पढ़ा है गणित विषय में, उन सभी का हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा अंश लेकर समझाने का प्रयास करेंगे, जिससे आपकी कक्षा 9वीं में जो गणित विषय की NCERT की पुस्तक है वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ सके। जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पर विषय सूची दी गई है कक्षा 9वीं के लिए। यहाँ पे आप देख रहे हैं विषय वस्तु कौन-कौन सी आपको अध्ययन करना है ब्रिज कोर्स के अंतर्गत। यहाँ पे आप देखेंगे कि सबसे पहले हमें गिनती एवं पहाड़ों का अध्ययन करना है, जो कि आपको प्रतिदिन 10 मिनट आपको अध्ययन करना होगा। और इसके बाद दूसरे नंबर पे योग अर्थात जमा की संक्रिया को समझेंगे, घटाने की अर्थात व्यवकलन की संक्रिया को समझेंगे, इसके बाद गुणा की संक्रिया को समझेंगे और उसके पश्चात हम भाग की संक्रिया को समझ समझेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर पूर्णांक की संक्रियाएं दी गई हैं और भिन्न दशमलव, अनुपात एवं प्रतिशतता, ज्यामिति उपकरणों का परिचय एवं अभ्यास का अध्ययन करेंगे और साथ ही ज्यामिति आकृतियों का परिचय हम यहाँ पे देखेंगे और ज्यामिति ठोसों का परिचय भी हम यहाँ पे समझेंगे और परिमाप और क्षेत्रफल की चर्चा करेंगे और बीजी व्यंजक को हल करेंगे। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि आपके ब्रिज कोर्स के अंतर्गत इस प्रकार की विषय वस्तु का समावेश है। तो आइए इसे इसमें सबसे पहले हम देखते हैं गिनती एवं पहाड़े। देख रहे हैं कि गिनती लिखी गई है 1 से 100 तक और यहाँ पे इसको बताने के पीछे तात्पर्य यह है कि हम कभी-कभी गिनतियों का उच्चारण गलत करते हैं। गिनती हमें लिखते आती नहीं है, हमको जो जिस तरीके से हमें उसे पढ़ना चाहिए हम उसको पढ़ते नहीं हैं। कुछ लोग जैसे यहाँ पे 48 लिखा है या 37 लिखा है तो 37 पढ़ते हैं। तो ये सभी चीज़ें हमें आना चाहिए कि इसको हम किस तरीके से पढ़ें और इसको किस तरीके से लिखें। तो ये गिनतियों का आपको बिल्कुल समझ होना चाहिए कि हम इसे हिंदी में किस तरीके से इसका उच्चारण करें और लिखें तथा अंग्रेजी में इसकी स्पेलिंग कैसे लिखें और इसको कैसे पढ़ें, तो ये आपको पता होना चाहिए। 1 से 100 तक की गिनतियों का आप अध्ययन कर सकते हैं।
तो बच्चों, इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे एक से दस तक के पहाड़े भी हमें दिए गए हैं। आपको ये पहाड़े याद होना चाहिए, बहुत ही अच्छा होगा कि आप इन्हें याद कर लें। तो यहाँ पे हमें एक से लेकर दस तक के पहाड़े भी याद करना ज़रूरी है। अगर आपको एक से दस तक पहाड़े याद हो जाते हैं तो आप ऐसा करें कि इस ग्यारह से लेकर बीस तक के पहाड़े याद कर लें। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं, ग्यारह से लेकर बीस तक के पहाड़े यदि आपके पास नहीं लिखे हैं तो आप लिख लें। पत्रक क्रमांक एक, इसमें लिखा गया है नीचे लिखी संख्याओं को शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पे कुछ संख्याएं दी गई हैं, इनको हमको शब्दों में लिखना है। आपको पूर्व में भी हमने बताया है कि जो एक से लेकर सौ तक की संख्याएं उनको हिंदी और अंग्रेजी के शब्दों में कैसे लिखा जाता है, तो उसी का हम उपयोग करेंगे। यहाँ पूर्व में ही लिख लिया ताकि आपका समय यहाँ पे बच सके। यहाँ पे हमने लिखा है पहले सत्तावन, फिर उसके बाद लिखा है सड़सठ, और फिर उनहत्तर, फिर उन्यासी, फिर सत्तासी। इसको कुछ लोग सत्तासी उच्चारण करते हैं तो सत्तासी है, और इसके बाद नवासी, छिहत्तर, उनतालीस, उनचालीस कुछ लोग उच्चारण करते हैं तो उनतालीस इसे उच्चारण किया जाता है, सैंतीस, तैंतालीस। तो इस तरीके से इन संख्याओं को हमें शब्दों में लिखना था। अब आइए दूसरा प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, जिसमें हमें दूसरे प्रश्न में दिया गया है कि संख्याओं को घटते क्रम में लिखिए। तो यहाँ पे कुछ संख्याएं दी गई हैं जिनको कि हमें घटते क्रम में लिखना है। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे प्रश्न में पहला प्रश्न है, संख्याएं दी गई हैं यहाँ पे और इनको घटते क्रम में लिखना है। तो यहाँ पे हम इकाई को, इकाई के जो अंक हैं उनको ध्यान न देते हुए हम दहाई के अंकों की बात करते हैं। सबसे बड़ा अंक सबसे पहले लिखा जाएगा। दो अंकों की संख्या में दहाई के अंकों में ध्यान देना है। तो सबसे बड़ी संख्या यहाँ पे नौ दिखाई दे रही, नौ वाली संख्या केवल एक है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया संतानवे। तो जो बड़ी संख्या है उसके तरफ हम इस तरीके का एक चिन्ह बनाते हैं, जिस जैसा कि ऐसा लगता है कि मछली ने मुंह अपना खोला हुआ है। तो हमेशा बड़ी संख्या के तरफ मुंह खुला होगा और मछली की जो पूंछ है वो छोटी संख्या की तरफ होगी। तो ये आपको याद रखने का एक तरीका हो गया। तो आप इसमें उससे छोटी संख्या लेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एट नाइन और एट सेवन में एट नाइन बड़ी है तो एट नाइन को हम लिख देते हैं। इससे छोटी संख्या आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है तीसरे नंबर पे एट सेवन है, तो यहाँ पे एट सेवन लिख देंगे। इसके बाद इससे छोटी जो संख्या है आप देख रहे हैं कि यहाँ पे सेवन नाइन और सिक्स नाइन में से सेवन नाइन होगी और फिर इसके बाद छोटी संख्या होगी सिक्स नाइन। तो इस तरीके से हमने क्या किया, घटते क्रम में ये संख्याओं को लिख दिए। अब आपके पास तीन अंकों वाली संख्या है। तीन अंकों वाली संख्याओं में भी इसी तरीके से हमको पहले इकाई और दहाई के अंकों को ध्यान में न देते हुए सैकड़े के अंक पे ध्यान देना है। तो सैकड़े में हम यहाँ पे दिखाई दे रहा है सब में दो है, तो दो तो हम लिखेंगे ही। अब इसके बाद हम ध्यान देंगे दहाई के अंक में सबसे बड़ी संख्या आप देख रहे हैं नौ है, जिसमें दहाई के अंक में नौ है तो दो सौ चौरानवे हो जाएगी।
पहली नंबर पे संख्या और इससे छोटी संख्या आप लिखी जाए तो यहाँ पे छः, दो के बाद यहाँ पे नौ के बाद दहाई में आप देख रहे हैं छः संख्या दी गई तो छः तो आएगा ही, तो दो के साथ छः आ रहा है। किंतु यहाँ पे हमें ध्यान देना है कि इकाई के अंक में कौन सी बड़ी है, तो ये सात बड़ी दिखाई दे रही है, तो हम दो सौ सड़सठ यहाँ पे बड़ी संख्या हो गई, उससे छोटी संख्या पे ध्यान देते हैं। तो अब छोटी संख्या पे ध्यान देने के लिए आप देखेंगे कि यहाँ पे दो छः पाँच दिखाई दे रहा है और उसके बाद दो छः तीन, तो इस तरीके से पहले हम लिखेंगे दो छः पाँच और उसके बाद लिखेंगे दो छः तीन। इसके बाद हम देखते हैं कि सबसे छोटी जो संख्या और दिखाई दे रही है वह है दो सौ पैंतीस, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं दो सौ पैंतीस। तो इस प्रकार से आपने देखा कि कैसे हमने घटते क्रम में संख्याओं को लिख दिए। अब इसके बाद तीसरे नंबर पे जो प्रश्न है वो इस तरीके से दिया गया है और इसमें हम देख रहे हैं कि इकाई, दहाई, सैकड़ा और हज़ार, हज़ार के अंक पे ध्यान दे रहे हैं तो सब में आप देख रहे हैं कि चार है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि उससे छोटा जो सैकड़े में अंक आएगा वो तीन आना चाहिए, तो तीन सभी में है तो हमने लिख दिया तीन। इसके बाद उससे छोटी संख्या दहाई के रूप में आप देख रहे हैं यहाँ पे दहाई में दो है, तीन है, दो है, तीन है, तो तीन आना ही चाहिए। अब इकाई के अंक पे ध्यान देंगे कि यहाँ पर छः आएगा अथवा दो आएगा, तो यहाँ पे हम छः लिख देंगे। तो इस तरीके से चार हज़ार तीन सौ छत्तीस बड़ी संख्या हो गई, इससे छोटी संख्या आप देख रहे हैं चार हज़ार तीन सौ बत्तीस होना चाहिए, तो इस तरीके से हमने दूसरे नंबर पे इसको लिख दिया। अब इसके बाद चार हज़ार तीन सौ बत्तीस के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे छब्बीस और अट्ठाईस और पच्चीस, तो पहले अट्ठाईस वाली संख्या आएगी तो यहाँ पे लिख देंगे हम चार हज़ार तीन सौ अट्ठाईस और उसके बाद लिखेंगे चार हज़ार तीन सौ छब्बीस। अब इसके बाद इससे छोटी जो संख्या है अंत में चार हज़ार तीन सौ पच्चीस आपको दिखाई दे रही है, तो चार हज़ार तीन सौ पच्चीस हम लिख देंगे। तो इस तरीके से आपने देखा कि किस प्रकार से हमने इन संख्याओं को यहाँ पे नोट कर दिया। आप देखेंगे तीसरे नंबर का प्रश्न यहाँ पे कार्यपत्रक एक के ही अंतर्गत है ये, तो यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति करना है हमें, तो रिक्त स्थान भरना है। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है पंद्रह और सात, पंद्रह और सात यहाँ पे आप देख रहे हैं पहाड़े आपने याद किए। पहाड़ों को याद करने का उद्देश्य यही था कि आप यहाँ पे फटाफट इसके आंसर लिख दें, तो यहाँ पे आपका समय भी बचता है पहाड़े याद करने पर। आपको परीक्षा में बहुत ज़रूरी है कि समय के महत्व को समझें। तो यहाँ पे पंद्रह में सात का आप गुणा करते हैं तो यहाँ पे पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच होता है। फिर इसके बाद अगला जो है बारह पंचे, यहाँ पे आप जानते ही हैं कि बारह पंचे साठ होता है। इसके बाद आपका तेरह में एक सौ सत्रह होगा तो एक सौ सत्रह लिख देंगे। इसके बाद आप देख रहे हैं नौ सत्ते तिरसठ होगा तो इस तरीके से लिख देंगे आप। ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होगा। और इसके बाद यहाँ पे चौदह सत्ते देख रहे हैं आप तो चौदह सत्ते अंठानवे होगा तो यहाँ पे आप लिख दें नौ आठ। इसके बाद सोलह छः यहाँ पे छियानवे होता है तो नौ छः लिख दें। इसके बाद आप सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस लिखेंगे तो यहाँ पे एक एक नौ आ गया। इसके बाद उन्नीस तिया सत्तावन आ गया और इसके बाद अट्ठारह चौ होगा बहत्तर। तो इस तरीके से ये संख्याएं आप देख रहे हैं कि ये रिक्त स्थानों की जो पूर्ति करनी थी इस प्रकार से आपने कर दी है।
अब इसके बाद हम अगले वीडियो में कार्यपत्रक क्रमांक दो, तीन को और चार को सरल करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।